स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न के साथ। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य चुनाव के लिए आचार संहिता अपनाने वाला पहला राज्य था? A Bihar, B Kerala, C Punjab, D Tamil Nadu. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केरल। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। केरल चुनाव के लिए आचार संहिता अपनाने वाला पहला राज्य था। वर्ष 1960 में राज्य में विधानसभा चुनावों से पहले प्रशासन ने जुलूस, राजनीतिक रैलियां और भाषणों जैसे चुनाव प्रचार के लिए महत्वपूर्ण पहलुओं को शामिल करते हुए एक प्रारूप संहिता तैयार की। वर्ष 1974 में ईसीआई ने एक औपचारिक एमसीसी जारी किया और साथ ही इसके कार्यान्वयन की निगरानी के लिए जिला स्तर पर नौकरशाही निकाय भी स्थापित किए। वर्ष 1977 से पूर्व एमसीसी केवल राजनीतिक दलों और उम्मीदवारों का मार्गदर्शन करती थी। वर्ष उन्नीस सौ उनासी में निर्वाचन आयोग के संज्ञान में आया कि सत्तारूढ़ दल सार्वजनिक स्थानों पर एकाधिकार स्थापित करने और विज्ञापन के लिए सार्वजनिक धन का उपयोग कर सत्ता का दुरुपयोग कर रहे हैं। निर्वाचन आयोग ने सत्तारूढ़ राजनीतिक दलों से संबंधित इस मुद्दे का समाधान करने हेतु एमसीसी में संशोधन किया। संशोधित एमसीसी के सात भाग शामिल थे, जिनमें से एक भाग निर्वाचन की घोषणा के उपरांत सत्तारूढ़ दलों के व्यवहार से संबंधित था। एमसीसी में वर्ष उन्नीस सौ उनासी के बाद से कई अवसरों पर संशोधन किया गया। इसमें नवीनतम संशोधन वर्ष 2014 में किया गया था। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की पहले प्रश्न के साथ। हाल ही में छत्तीसगढ़ के नारायणपुर जिले में किस अभियान के तहत छह नक्सलियों को मार गिराया गया? A operation green hunt, B Maad Bachao Abhiyan, C operation Vijay, D red corridor पहल। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी माड़ बचाओ अभियान। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। हाल ही में छत्तीसगढ़ के नारायणपुर जिले में सुरक्षाकर्मियों के साथ मुठभेड़ में छह नक्सली मारे गए। इस अभियान का लक्ष्य कुतुल, फरसबेड़ा और कोडता मेटा गांवों के निकट वनों में नक्सलियों को निशाना बनाना था। वे नक्सली पीपुल्स लिबरेशन गुरिल्ला आर्मी के सदस्य थे। पीएलजीए भारत में प्रतिबंधित राजनीतिक संगठन भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की सशस्त्र शाखा के रूप में कार्य करता है। यह समूह लंबे समय तक चलने वाले जनयुद्ध के माध्यम से सरकार को उखाड़ फेंकना चाहता है। यह एक सप्ताह के भीतर नारायणपुर पुलिस द्वारा माड़ बचाओ अभियान की दूसरी बड़ी सफलता है। इस अभियान से अबूझमाड़ क्षेत्र में हिंसा और भय को कम करने में सहायता मिली है, जो 40 वर्षों से नक्सल हिंसा से प्रभावित था। अगला प्रश्न है, भीड़ द्वारा हत्या से कौन से संवैधानिक अनुच्छेदों का उल्लंघन होता है? ए अनुच्छेद 21 और अनुच्छेद 14, बी अनुच्छेद 19 और अनुच्छेद 32, सी अनुच्छेद 25 और अनुच्छेद 370 या डी अनुच्छेद 16 और अनुच्छेद 22। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए अनुच्छेद 21 और अनुच्छेद 14। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। हाल ही में छत्तीसगढ़ के रायपुर में दो मवेशी ट्रांसपोर्टर मृत पाए गए और तीसरा व्यक्ति भीड़ द्वारा कथित तौर पर हमला किए जाने के बाद गंभीर रूप से घायल हो गया। Mob Lynching एक शब्द या पद है जिसका प्रयोग लोगों के एक बड़े समूह द्वारा लक्षित हिंसा के कृत्यों का वर्णन करने के लिए किया जाता है। यह हिंसा मानव शरीर या संपत्ति या सार्वजनिक एवं निजी दोनों के विरुद्ध अपराध के समान है। भीड़ का मानना है कि वे पीड़ित को कुछ गलत करने के लिए दंडित कर रहे हैं और इस प्रकार वे कानून के किसी भी नियम का पालन किए बिना कथित आरोपी को दंडित करने हेतु कानून को अपने हाथ में लेते हैं। Mob Lynching मानवीय गरिमा संविधान के अनुच्छेद 21 का उल्लंघन है और मानवाधिकारों की सार्वभौम घोषणा का घोर उल्लंघन है। ऐसी घटनाएं समानता के अधिकार अनुच्छेद 14 और भेदभाव के निषेध अनुच्छेद 15 का उल्लंघन करती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी एजेंसी पाकिस्तान और बांग्लादेश के साथ भारत की सीमाओं की सुरक्षा के लिए जिम्मेदार है? ए भारतीय तटरक्षक बल, बी केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल, सी सीमा सुरक्षा बल या डी राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी सीमा सुरक्षा बल। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। सीमा सुरक्षा बल यानी बीएसएफ। बीएसएफ का उद्देश्य अपने पड़ोसी देशों के साथ भारत की सीमाओं को सुरक्षित करना है। इसे कई कानूनों के तहत गिरफ्तार करने, तलाशी लेने और जब्त करने का अधिकार है, जैसे कि दंड प्रक्रिया संहिता सीआरपीसी 1973, पासपोर्ट अधिनियम 1967, पासपोर्ट भारत में प्रवेश अधिनियम 1920 और narcotic drugs and psychotropic substance NDPS अधिनियम 1985 आदि। अगला प्रश्न है, भारतीय शिक्षा के संदर्भ में NEET का क्या अर्थ है? ए राष्ट्रीय इंजीनियरिंग प्रवेश परीक्षा, बी राष्ट्रीय शैक्षिक परीक्षण परीक्षा, सी राष्ट्रीय मूल्यांकन और पात्रता परीक्षा या डी राष्ट्रीय पात्रता सह प्रवेश परीक्षा। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी राष्ट्रीय पात्रता सह प्रवेश परीक्षा। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। सर्वोच्च न्यायालय NEET से संबंधित कई याचिकाओं पर सुनवाई कर रहा है। हालांकि उसने परिणामों के आधार पर प्रवेश के लिए काउंसलिंग पर रोक नहीं लगाई है। यह खुला घोटाला परीक्षा प्रणाली में गहरी जड़ें जमाए हुए मुद्दों को उजागर करता है और सुधार व जवाबदेही की तत्काल आवश्यकता को रेखांकित करता है। राष्ट्रीय पात्रता प्रवेश परीक्षा, जिसे पहले अखिल भारतीय प्री मेडिकल टेस्ट के नाम से जाना जाता था, भारतीय मेडिकल और डेंटल कॉलेजों में एमबीबीएस तथा बीडीएस कार्यक्रमों के लिए योग्यता परीक्षा है। इसे वर्ष 2013 में केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा शुरू किया गया था और अब इसे राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी द्वारा आयोजित किया जाता है। एनटीए की स्थापना भारतीय सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम 1860 के तहत पंजीकृत एक सोसाइटी के रूप में की गई थी। यह उच्च शिक्षण संस्थानों में प्रवेश या फेलोशिप के लिए प्रवेश परीक्षा आयोजित करने हेतु एक स्वायत्त और आत्मनिर्भर परीक्षण संगठन है। अगला प्रश्न है, नालंदा विश्वविद्यालय के नए परिसर की कौन सी विशेषता इसकी पर्यावरणीय स्थिरता पर बल देती है? ए उन्नत कंप्यूटर लैब, बी सौर संयंत्र और जल पुनर्चक्रण के साथ net zero green campus, C बड़ा खेल परिसर, डी डिजिटल संसाधनों के साथ विस्तृत पुस्तकालय। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। हाल ही में भारत के प्रधानमंत्री ने बिहार के राजगीर में नालंदा विश्वविद्यालय के नए परिसर का उद्घाटन किया। नए नालंदा विश्वविद्यालय परिसर को नेट जीरो ग्रीन कैंपस के रूप में डिजाइन किया गया है, जिसमें सौर संयंत्र, जल उपचार और पुनर्चक्रण सुविधाएं तथा अन्य पर्यावरण अनुकूल सुविधाएं शामिल हैं, जो इसे आत्मनिर्भर व पर्यावरण अनुकूल बनाती हैं। इस विश्वविद्यालय की परिकल्पना भारत और पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन देशों के बीच संयुक्त सहयोग के रूप में की गई है। लगभग 1600 वर्ष पूर्व स्थापित मूल नालंदा विश्वविद्यालय को विश्व के प्रथम आवासीय विश्वविद्यालयों में से एक माना जाता है। नालंदा विश्वविद्यालय के भग्नावशेष या खंडहरों को संयुक्त राष्ट्र धरोहर स्थल घोषित किया गया। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में घाटमपुर और ओबरा सी ताप विद्युत परियोजनाओं के लिए संयुक्त पूंजीगत व्यय कितना है? ए बत्तीस हजार करोड़ रुपए, बी उन्नीस हजार छह करोड़ रुपए, सी दस हजार करोड़ रुपए या डी पैंतालीस हजार करोड़ रुपए। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए बत्तीस हजार करोड़ रुपए। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। उत्तर प्रदेश सरकार राज्य की बढ़ती ऊर्जा मांग को पूरा करने के लिए घाटमपुर और ओबरा सी ताप विद्युत परियोजनाओं के कार्य में तेजी ला रही है। इन परियोजनाओं के लिए संयुक्त पूंजीगत व्यय बत्तीस हजार करोड़ रुपए से अधिक है। घाटमपुर परियोजना 1980 मेगावाट की अनुमानित लागत उन्नीस हजार छह करोड़ रुपए है और इसका विकास नेवेली उत्तर प्रदेश पावर द्वारा किया जा रहा है। घाटमपुर परियोजना की सभी तीन इकाइयों के सत्र 2024 से 25 में चालू होने की उम्मीद है, जिसमें राज्य को विद्युत उत्पादन का 75% प्राप्त होगा। ओबरासी थर्मल पावर प्लांट की लागत कीमतों और विनिमय दरों में परिवर्तन के कारण बढ़ गई है। राज्य ओबरा की बढ़ी हुई लागत का 70% हिस्सा उधार के माध्यम से पूरा करेगा, जबकि शेष 30% हिस्सा शेयर पूंजी के माध्यम से प्रदान किया जाएगा। अगला प्रश्न है, Kashi Vishwanath निम्नलिखित में से किस पवित्र नदी के पश्चिमी तट पर स्थित है? ए गंगा नदी, बी यमुना नदी, सी तमसा नदी, डी गोमती नदी। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए गंगा नदी। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। भारत के प्रधानमंत्री ने हाल ही में वाराणसी का दौरा किया, जो तीसरी बार पदभार ग्रहण करने के बाद उनकी इस पवित्र नगरी की पहली यात्रा थी। उन्होंने Kashi Vishwanath मंदिर कॉरिडोर परियोजना के प्रथम चरण का उद्घाटन किया। यह मंदिर पवित्र गंगा नदी के पश्चिमी तट पर स्थित है तथा यह बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है जो सबसे पवित्र शिव मंदिर है। यह कॉरिडोर मंदिर को गंगा नदी के तट से जोड़ता है और भारत की सनातन संस्कृति का प्रतीक है। उद्घाटन के बाद प्रधानमंत्री मोदी ने दर्शकों को संबोधित करते हुए Kashi Vishwanath मंदिर के ऐतिहासिक महत्व पर जोर दिया। उन्होंने अतीत में हुए आक्रमणों और इसकी छवि को धूमिल करने के प्रयासों के बावजूद शहर की दृढ़ता पर भी प्रकाश डाला। उद्घाटन से पहले प्रधानमंत्री मोदी ने वाराणसी के काल भैरव मंदिर में पूजा अर्चना की। अगला प्रश्न है, गंगा का उद्गम भागीरथी के रूप में गंगोत्री ग्लेशियर से होता है, जो कि निम्न में से किस स्थान पर स्थित है? A Kashmir, B Himachal Pradesh, C Uttarakhand, D Ladakh. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी उत्तराखंड। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को।
गंगा नदी भागीरथी के रूप में गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती है, जो उत्तराखंड में तीन हजार आठ सौ बानवे मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। कई छोटी छोटी नदियां गंगा की मुख्य धाराएं हैं। इनमें अलकनंदा, धौली गंगा, पिंडर, मंदाकिनी और भीलंगा प्रमुख हैं। गंगा की जलधारा जिसे भागीरथी कहा जाता है, गंगोत्री हिमनद से पोषित होती है और यह उत्तराखंड के देवप्रयाग में अलकनंदा से मिलती है। हरिद्वार में गंगा पहाड़ों से निकलकर मैदानी इलाकों की ओर बहती है। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम को किस वर्ष अधिनियमित किया गया था? ए अठारह सौ निन्यानवे, बी उन्नीस सौ नब्बे, सी उन्नीस सौ चौरानवे, डी उन्नीस सौ निन्यानवे। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।